आज का नाश्ता बहुत ही खास होने वाला है, बहुत ही टेस्टी, बहुत ही चटपटा और बहुत ही कुरकुरा। तो फ्रेंड्स, आप लोगों से एक प्यारी सी रिक्वेस्ट है, वीडियो को ज़रूर शेयर कीजिएगा और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा और लास्ट तक वीडियो ज़रूर देखिएगा। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। एक बाउल लेंगे और उसमें हम तीन से चार छोटे चम्मच बेसन ऐड कर देंगे और यहाँ पे हमने बेसन ऐड कर दिया है और उसके बाद हमें इसमें ऐड कर देना है स्वाद के अनुसार नमक। तो आप लोग अपने स्वाद के अनुसार नमक ऐड कर लेना। उसके बाद एक चम्मच चिली फ्लेक्स ऐड करेंगे, एक चम्मच गरम मसाला पाउडर। चिली फ्लेक्स ना हो तो आप यहाँ पे रेड चिली पाउडर भी ऐड कर सकते हैं। उसके बाद हरी मिर्ची और लहसुन कूट के और इसमें ऐड कर देना, इससे जो है टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। उसके बाद हमें इसमें थोड़ी थोड़ी पानी ऐड करके एक गाढ़ा सा घोल हमें तैयार कर लेना है। तो पहले हमें थोड़ी थोड़ी ही पानी ऐड करनी है, नहीं तो ज़्यादा पानी ऐड कर देंगे तो इसमें काफ़ी लम्स पड़ जाएंगे। तो इसलिए थोड़ी थोड़ी पानी ऐड करके अच्छे से गाढ़ा सा घोल तैयार कर लेंगे। उसके बाद इस नाश्ते को कुरकुरा बनाने के लिए दो चम्मच हमें इसमें सूजी ऐड कर देना है। उसके बाद हम थोड़ी सी पानी ऐड करके और अच्छे से फिर से मिला लेंगे। और घोल जो है इसको गाढ़ा ही रखना है, पतला हमें इसको बिल्कुल भी नहीं करना है। तो यहाँ पे हमारा घोल जो है अच्छे से इसे फेंट लेना है दो से चार मिनट तक और घोल जो है वो बन के रेडी हो चुका है। अब हमें इसको रख देना है साइड पे और पाँच मिनट के बाद इसका इस्तेमाल हम करेंगे। तो पाँच मिनट हो गया है, तब तक हमने यहाँ पे आलू को घिस कर इसके लंबे लंबे स्लाइसेस निकाल लिए हैं और ये थोड़े से लंबे लंबे ही करने हैं, पतले वाले ग्रेटर से हमें ग्रेट कर लेना है। और आलूओं को अच्छे से तीन से चार पानी धोकर पानी सारा निचोड़ कर तब इस बेसन में ऐड करना है। उसके बाद यहाँ पे हम हरी मिर्ची ऐड कर, ओ सॉरी, धनिया पत्ती ऐड करेंगे और एक कप हमें इसमें ऐड कर देना है सोआ का पत्ता, ये भी धनिया की तरह ही होता है, तो ये ऐड कर देंगे। और सबसे पहले इन सभी को अच्छे से धो लेना है क्योंकि इसमें काफ़ी किरकिरे होते हैं। और उसके बाद इसे अच्छे से चलाते हुए मिला लेना है। तो या तो आप चम्मच की मदद से मिला लें या तो हाथों की मदद से इसे मिला लें। तो ऐसे ही हमें अच्छे से मिला लेना है और इसमें पानी नहीं रखना है। जो हमने आलू और धनिया पत्ती सोया जो हमने डाला था इसको अच्छे से पहले निचोड़ लेना है, तभी हम इसमें ऐड करना है, नहीं तो ये काफ़ी पानी पानी हो जाएंगे तो इसमें ज़्यादा और बेसन हमें अलग से डालना पड़ेगा। तो यहाँ पे अब सॉफ्ट होने के लिए रख दे रहे हैं पाँच मिनट के लिए। और पाँच मिनट बाद देखिए हमारी आलू और सभी चीज़ें अच्छे से सॉफ्ट हो चुकी है। अब चलते हैं इसे बनाने। तो गैस चूल्हे पे हमें कढ़ाई रख देना है, उसमें तेल अच्छा सा गरम कर लेना है। हाई फ्लेम पे गरम करके और मीडियम फ्लेम कर लेना है। तब इसमें एक एक चम्मच इस नाश्ते में से हमें ऐड करते जाना है। एक बार में जितना नाश्ता हमारा कढ़ाई में आ जाए उतना हमें एक बार में डाल देना है और इसको पतला सा कर लेना है, मतलब कि ज़्यादा पतला नहीं, लेकिन हाँ मीडियम साइज़ के कर लेना। तो एक बार में हम चार नाश्ते बना रहे हैं, तो यहाँ पे एक तरफ होने के बाद इसे हमें दूसरी तरफ पलट लेना है। और देखिए कितना सुंदर सा कलर आ गया है, बहुत ही कुरकुरा जो है बन के नाश्ता हमारा तैयार होता है और बहुत ही चटपटा लगता है। तो आप लोग एक एक बार इस तरीके से ज़रूर बनाइएगा, आप लोगों को भी काफ़ी पसंद आएगी। तो यहाँ पे देखिए नाश्ता हमारा जो है वो अच्छे से दूसरी तरफ भी अच्छा सा कलर चेंज हो चुका है। अब इसको फिर से पलट दे रहे हैं ताकि हमें इस नाश्ते को कुरकुरा बनाना है, तो ये थोड़े से कुरकुरा हो जाए। इस तरीके से हमें इसको अच्छे से फ्राई कर लेना है। और ये नाश्ता जो हमारा अच्छे से कुरकुरा हो चुका है, अब हमें इसको निकाल लेना है और निकाल कर एक प्लेट में सर्व कर लेना है। तो आप इसे धनिया की चटनी के साथ खाइए या टोमेटो केचप के साथ सर्व कीजिए, बहुत ही टेस्टी लगेगा। या शाम के चाय के साथ भी आप इसे इंजॉय कर सकते हैं। और देखिए कितना सुंदर सा कलर आया है, देखने में काफ़ी अच्छा लग रहा है और बहुत ही टेस्टी लगता है। तो फ्रेंड्स, आप लोगों से एक प्यारी सी रिक्वेस्ट है, प्लीज़ प्लीज़ अगर आप लोगों को मेरी वीडियो पसंद आती हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर करके चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा ऐसी ही नई नई रेसिपी देखने के लिए। और मेरी वीडियो को आप अपने फ्रेंड्स और फैमिली में ज़रूर शेयर कीजिएगा। तो फिर मिलते हैं कल एक नई रेसिपी के साथ, तब तक आप अपना ध्यान रखिए। Take care, bye bye.